नमस्कार दोस्तों, Amit Tech Point में आपका स्वागत है। हमारे लोगों के बीच ये एक अफवाह चल रही है कि ये जो राशन कार्ड है हम सभी लोगों को जो है जमा करना पड़ेगा, तो ऐसा कुछ नहीं है दोस्तों। इसमें काफ़ी सारे लोग ऐसे हैं जिनको जमा करने पड़ेंगे और बाकी बहुत सारे ऐसे हैं जिनको जमा नहीं करना पड़ेगा, क्योंकि हम लोगों के गाँव में या क्षेत्र में ये अफवाह है कि जिसके पास बाइक है उसको भी जमा करना पड़ेगा, जिसके पास कलर टीवी है उसको भी जमा करना पड़ेगा। ऐसा कुछ नहीं है। ये देखिए, मेरे पास एक ये नोटिस है, ये जिला आपूर्ति विभाग उन्नाव की है। ये देखिए, जिला आपूर्ति अधिकारी उन्नाव की तरफ से आई है। तो दोस्तों चलिए मैं इसमें दिखाता हूँ किसकी क्या क्या शर्तें हैं और किसको किसको जमा करना पड़ेगा। ये देखिए दोस्तों, पहला नंबर ये है, जो भी व्यक्ति आयकर दाता है उसको जमा करना पड़ेगा। जिसके पास चार पहिया वाहन है उसको जमा करना पड़ेगा। ट्रैक्टर, हार्वेस्टर, एसी यानी कि एयर कंडीशनर जिसके पास है उसको राशन कार्ड अपना जमा करना पड़ेगा। और ये जिसके पास पाँच किलो वाट का जो है जनरेटर या उससे ज़्यादा का जनरेटर है उसको जमा करना पड़ेगा। दूसरे नंबर पर लिखा हुआ है पाँच एकड़ से अधिक सिंचित भूमि, जिसके पास पाँच एकड़ से अधिक ज़मीन है जिसमें वो खेती वगैरह करता है उसको जमा करना पड़ेगा। और ये देखिए, ग्रामीण क्षेत्र के लिए दो लाख रुपए वार्षिक आय और शहरी क्षेत्र के लिए तीन लाख रुपए से अधिक आय वाले परिवार के लिए, मतलब अगर आप गांव में रहते हैं और आपकी आय जो है दो लाख रुपए के अंदर है तो आप परेशान मत होइए, आपको राशन कार्ड नहीं जमा करना पड़ेगा, आपको पहले की तरह राशन मिलता रहेगा। और अगर आप शहरी क्षेत्र में रहते हैं और आपकी आय तीन लाख रुपए से अधिक नहीं है, तीन लाख के अंदर है, तो भी आपको जो है राशन मिलता रहेगा। और ये देखिए नीचे, एक से अधिक शस्त्र धारक परिवार में, अगर आपके परिवार में जो है एक शस्त्र है तो कोई दिक्कत नहीं, अगर एक से अधिक है तब फिर आपको जो है राशन कार्ड जमा करने की जरूरत है। और ये देखिए पांचवें नंबर पे लिखा हुआ है, ये देखिए शहरी क्षेत्र में सौ वर्ग मीटर से अधिक आवासीय प्लाट, अगर आप शहरी क्षेत्र में रहते हैं और जो है आपको सौ वर्ग मीटर से अधिक का जो है आवासीय प्लाट है आपका, तो, तो आपको जो है जमा करना पड़ेगा। इसके बाद ये नीचे देखिए, ये देखिए यहाँ लिखा ग्रामीण क्षेत्र में अस्सी वर्ग मीटर से अधिक व्यावसायिक मकान, अगर आपका गाँव में रहते हैं और आपका जो है मकान अस्सी वर्ग मीटर में बना हुआ है, आप उसमें रहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं, अगर नहीं रहते उसमें कोई व्यवसाय करते हैं तब फिर आपको जो है जमा करना पड़ेगा। इसके बाद नीचे आइए, यहाँ देखिए दोस्तों, अगर आप लोगों के पास जो है ये सब चीज़ें नहीं है तो आपको जमा करने की जरूरत नहीं। अगर है और आप फिर भी राशन कार्ड अपना नहीं जमा करते तो आपको जो है चौबीस रुपये नौ पैसे प्रति किलो के हिसाब से जो है आपसे वसूली की जाएगी। और जो आपका चावल है, चावल बत्तीस रुपये चौसठ पैसा प्रति किलो के हिसाब से आपके चावल की वसूली की जाएगी। तो दोस्तों इसी प्रकार से जो है आप भी देख लीजिए कि जो है आप में अगर आपके पास ये सब में कुछ नहीं है तो आप परेशान मत होइए, आपको पहले की तरह राशन मिलता रहेगा। और जैसे कुछ लोग कहते हैं कि जिनके पास कलर टीवी है, कलर टीवी से कोई लेना देना नहीं, और कुछ लोग कहते हैं हमारे पास बाइक है तो क्या हमें भी जमा करना पड़ेगा। तो मैंने जो है सप्लाई इंस्पेक्टर से जाके स्वयं बात की थी, तो उसने हमसे बताया अगर आप ग्रामीण क्षेत्र में रहते हैं और आपके पास मान लो कोई नॉर्मल बाइक है तो ठीक ठाक, अगर आपके पास दो लाख से ऊपर की बाइक है जैसे कि बुलेट हो गई तो फिर आपको जो है जमा करना पड़ेगा। और शहरी क्षेत्र के लिए जो है कोई तीन लाख से ऊपर की बाइक है तब आपको जमा करना पड़ेगा। इसके अलावा अगर जो है आपके पास इन सब चीज़ों में कोई नहीं, ये जो ऊपर पाँच स्टेप लिखे हुए हैं, छः स्टेप लिखे हुए हैं, आप इनका स्क्रीनशॉट लेके एक बार पढ़ लीजिए। अगर आप इनके अंतर्गत नहीं आते हैं तो आपको राशन कार्ड जमा करने की कोई जरूरत नहीं है। जो सरकार की गाइडलाइन है कि वसूली की जाएगी, ये किया जाएगा, वो किया जाएगा, आप बिल्कुल परेशान न हो, आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। आपको पहले की तरह राशन मिलता रहेगा। और बाइक वाले जो है जिसके पास बुलेट है और गाँव में रहते हैं तो उनके लिए दिक्कत है, उनको जमा ही करना पड़ेगा। और शहर में जो है तीन लाख रुपए से अधिक की बाइक है तो जमा करें। और ये जो लोग कहते हैं कि नहीं हम गांव में रहते हैं, हमारा पक्का मकान है, पक्के मकान से कोई लेना देना नहीं। अगर आपका पक्का मकान है आप उसमें रहते कोई दिक्कत नहीं, लेकिन अगर आपका अस्सी वर्ग मीटर से अधिक है और अपने जो है घर से कोई व्यवसाय करते हैं, कोई बिजनेस करते हैं, तब आपके लिए दिक्कत है। और पक्के घर से कोई लेना देना नहीं, आपकी कलर टीवी से कोई लेना देना नहीं। और ये देखिए दोस्तों, आप ये जो छह स्टेप हैं इनका आप एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिए, पढ़ लीजिए। अगर आप इनके अंतर्गत आते हैं तभी आपको जमा करने की ज़रूरत है, नहीं तो आपको जमा करने की कोई ज़रूरत नहीं। आप फालतू के अफवाहों में मत आएँ, क्योंकि अगर आपने एक बार राशन कार्ड जमा कर दिया तो दोबारा से आपका राशन कार्ड इतनी आसानी से नहीं बनेगा। इनका आप स्क्रीनशॉट इतना ले लीजिए और पढ़ लीजिए। अगर इनके अंतर्गत अब आप आते हैं तभी आप राशन कार्ड जमा कीजिए, नहीं तो आप राशन कार्ड ना जमा कीजिए। तो दोस्तों इसकी राशन कार्ड जमा करने की आखिरी तिथि है इकतीस मई दो हज़ार बाईस। तो जो है आप पढ़ लीजिए, समझ लीजिए। इसके बाद जो है अगर आप इनके अंतर्गत आते हैं तभी जमा करना, नहीं नहीं जमा करना। और जो है अगर आप एक बार जमा कर देंगे आपका नाम कट जाएगा राशन कार्ड से, दोबारा बनवाने में आपको बहुत बड़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा। तो दोस्तों अगर आज का हमारा वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो हमसे जो है कमेंट करके पूछिए, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर दूंगा।